आज हम विज्ञान विशायक अक्षा दस्मी में नियंत्रण एबं समन्वाय के बारे में अध्यान करेंगे नियंत्रण हमारे द्यानिक जीवन में हम परियावरण के प्रती कुछ किरियां को हम देखते हैं और उसके देखने के बाद हम प्रती किरिया के बाद उसको हम निर्णा लेते हैं और प्रती किरिया उत्पन करते हैं तो नियंत्रन का अर्थ होगा कि पर्यावरण के प्रती जो हलचल हुई है जो गती हुई है हम उसको कैसे नियंत्रित, हमारा तंत्री का तंत्र कैसे समनवय करता है, वो है नियंत्रन और समनवय कोई भी जो किरिया होती है, तो हमारा शरीर, हमारा तंत्री का तंत्र सभी अंग मिलकर उस पर सामुहिक रूप से अपना समनवय, सामंजर से स्थापित करते हैं, उसको हम कहते हैं समनवय तो हम देखते हैं कि नियंत्रन और समनवय शाह है, तो ये मैंने इसका अर्थ बता दिया, समनवय अब हमारे शरीर में क्या होता है जो समन्वय होता है वो तंत्र की समन्वय भी होता है और राशायनिक समन्वय भी होता है ये देखी आप समन्वय एक समन्वय होगा हमारे शरीर में तंत्री का तंत्र द्वारा और एक समन्वय होता है राशायनिक समन्वय तो अभी हम पढ़ते हैं तंत्री का तंत्र के द्वारा समन्वय तो जो तंत्री का तंत्र है हमारे शरीर में अभी मैं इसका चित्र आगे बना रही हूँ तो तंत्री का तंत्र है वो तंत्री का कोशिका से मिलकर बना हुआ है तो जो तंत्री का कोशिका है उसको हम नियूरॉन भी कह सकते हैं इस प्रकार देखते हैं ये तंत्री का तंत्र पेशी उतक द्वारा संचालित होता है जैसे हमें किसी ने कहा हाथ उपर उठाओ तो हम हाथ उपर मस्तान ने सुना और मस्तिश्क ने उसको आग्या दी पेशियों तक ये बात पहुंची और हमारा हाथ उपर उठ जाएगा तो सबसे पहले हम एक नीरोन या तंत्री का कोशिका के बारे में धियन करते हैं तंत्री का कोशिका रेखिए ये इस प्रकार इसमें एक कैंदरक होता है और यहां से ये पतले पतले जाल निकलते हैं इनको हम द्रुमी का कहते हैं और ये बीच का हिस्सा है ये कोशिका का है और एक हिस्सा थोड़ा लंबा हो जाता है ये कहलाता है तंत्री काक्ष और तंत्री काक्ष के यहां से कुछ साखाएं निकलती हैं इस प्रकार ये तो हम देखते हैं और ये दुरुमी का इसको डेंड्राइट्स भी कहते हैं तो ये हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशी का है और ये जो हमारे उद्धीपन है इनको एक विद्धुत आवेक की तरह बदल देती है और ये एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती हैं तो इस प्रकार हम देखते हैं ये जो तंत्री का कोशी का ये नियूरॉन है ये बहुत महत्तुपूर है इसका चित्र आता भी है इसके बाद हम देखते हैं कि किस प्रकार जो आपने अभी देखा था ये जो इस प्रकार ये नियूरॉन है ये इस प्रकार लंबा है ये एक नियूरोन दूसरे नियूरोन से जुड़ा हुआ होता है इसकी साखा है इससे संबंध बनाती है इस प्रकार ये जुड़ी हुई रहती है तो ये एक हो गया इस प्रकार ये दूसरा और इस प्रकार ये तीसरा ये देखिया तो ये तंत्रीका कोशिका एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती हैं और ये हमारी पेशियों, हमारी शरीर की पेशियों जहां से हम गती करते हैं, हलचल करते हैं, उस प्रकार ये जुड़ी हुई रहती हैं और सुचनाओं को विद्दुत आविक की तरह हमारी पेशियों को प तंत्री का तंत्र में एक बहुत महात्वपूर्ण संबंध है जो एक निवरान होता है अभी मैंने इसका बताया यह जो दुरुमिका है और एक हिस्ता थोड़ा सा लंबा हो जाता है इसको अपन एक्जॉन या तंत्री का अक्षि करते हैं तो इसकी ये रेखेंगे तंत्री का आए हैं वो दूसरे दूसरे से इस प्रकार ये तो यहाँ पर एक निवरान का दूसरे निवरान से संबंद होता है जो इस्थान होता है यहाँ का इसको हम बोलते हैं सिनेप्स ये सिनेप्स क्या है तो एक्जान का ये जो अंतिम सिरा और दूसरे निवरान का जो ये वाला सिरा आपस में संबंदित रहते हैं और इस संबंद को हम बोलते हैं सिनेप्स और ये राशायन सिनेक्स को पार करके अगली तंत्री का कोशिकाओं तक विद्दुत आविक की रूप में सुचनाएं देता है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रतिकिरिया है प्रतिवर्थी किरिया हमारा जो तंत्री का तंत्र है हमारा तंत्री का तंत्र ये दो भागों में आप बाढ़ सकते हैं एक होता है केंद्रीय तंत्री का तंत्र और एक होता है परिधिय तंत्री का तंत्र केंद्रीय तंत्री का तंत्र में क्या होगा यहाँ पर हमारा मस्तिश्क आएगा यह और यह मस्तिश्क से एक लंबी रचना निकलेगी मेरू रज्जू मेरू रज्जू और यह है मस्तिश्क तो यह जो और यहाँ से इस प्रकार संत्रिकाएं निकली हुई रहती है तो यह कैंदरी हिस्सा है यह मस्तिश्क है और इससे निकला हुआ है मेरू रज्जू तो कुछ किरियां ऐसी होती है एकदम अचानक होती है जैसे छीक का आना हम जा रहे हैं कहीं और अचानक हम हमारा पैर किसी से टच हुआ है और हम अचानक वहाँ से हट जाते हैं देखा हम रसी को साप समझ लेते हैं छीक का आना पलकों का जपकना कुछ किरियां ऐसी होती है वो कहलाती है अनैक्षिक किरियां तो यह जो मस्तिश्क है और यह मेरूरज्जू तो और बाकी यह आप देखेंगे हमारा मालो यह हांथ है तो इस प्रकार यह तंत्री का नियूरॉन्स के द्वारा यह सूचना है मेरु रज्जु तक पहुंचेंगी मेरु रज्जु से कहां पहुंचेंगी मस्तिश के तक लेकिन कुछ किरियाएं अचानक होती हैं और मेरु रज्जु के द्वारा हो जाती हैं ये हिस्सा और मस्तिश्क तक उसकी सूचना नहीं पहुंच पाती है ये किरियाएं कहलाती है प्रतिवर्ति किरियाएं उद्धीपन उद्धीपन मतलब कोई कारण होना चाहिए आप देखेंगे यहाँ पर ये गर्म है तो हमारा हाथ जैसे ही ये गर्म इस्थान पर पड़ता है तो हमार तंत्रिका कोशिका से ये सूचना ये हमारा मेरु रज्जु है ये क्या है मेरु रज्जु इसका एक टी एस बनाया है तो मेरु रज्जु तक सूचना पहुंचती है मेरु रज्जु के अंदर एक धूसर द्रभ होता है ग्रे मेटर और वहां से ये वहीं के वापस प्रति इस आरण तंत्री का कोशिका में यह आती है और यहां से दूसरी तंत्री का प्रेरग तंत्री का कोशिका से होती हुई हमारे हाथ की जो पेशियां हैं कारकर अंग हैं वो इसको सूचना देते हैं और तुरंथ हमारा हाथ वहां से हट जाता है तो यह जो किरिया हुई है प्रत के द्वारा संपन्न हो जाती है मेरू रज्जु के द्वारा तो वे अन्यक्षिक क्रिया हैं जो किसी उद्धीपन उद्धीपन मतलब कोई कारण जैसे आपको कोई पिंच उबो दे या गर्म पानी है तो यह इस प्रकार इसके द्वारा यह सूचना पहुंसती है और बापस अठीक सलफ कर दिज्धीपन मतलब मतलब महत्वपोर्ण है अच्छा अब होता है प्रतिवर्थी चाप एसको आप इसको आप यहान लेकरते हैं जैसे सबसे पहले आप लेकर आप उद्धीपक, सबसे पहले कारण लेखेंगे, उद्धीपक के बाद आप क्या लेखेंगे, ग्राहियंग, ग्राहियंग से संबेदी तंत्रिका, संबेदी तंत्रिका से मेरूरज्जू, और फिर प्रतिसारण कोशिका, प्रेरग तंत्रिका और कारकर, इस प्रकार ये मार्ग आप लिख सकते हैं तो इसको बोलते हैं प्रति वर्ति चाब क्या बोलेगे प्रति वर्ति चाब अब अगला topic है हमारा मस्तिश्क अभी हमने प्रति ब़ती के लिया के बादे में पड़ा जो की मेरु रज्जु के दौरा हो रही है हमारा अगला भाग है मस्तिश्क को माना मस्तिश्क है इसके तीन भाग होते हैं अक्र, मध्ध और पश्ष आप बहुत ध्यान से देखेंगे, यह जो मस्तिश्क है, यह खोपडी, हड़ियों का एक धाचा होता है, उसको खोपडी कहते हैं, वहाँ पर यह अंदर रहता है, इसके तीन भाग है मस्तिश्क के, यह जो दिख रहा है शुरू का, अग्र मस्तिश्क, अग्र मस्तिश्क में ह यह आजाता है, प्रा मस्तिश्क, दूसरा भाग है, म attent मिस्तिश्क, यह देखिए आप, यह यहां तक, मतम मस्तिश्क और यहां पर मतम मस्तिश्क में ही हाइफु थेले electronics मत रहता है, और बाजु में, यहां पर एक ग्रंथी है, अंतर इस्तप्रावी ग्रंथी, प्योजब यह हमारे मस्तिश्क में पाई जाती है और पश्च मतला तीसरा हिस्सा यह वाला इसमें तीन अंग यह पूरा पांस नामक यह पांस है यह मैडियूला है और यह अनुमस्तिश्क है और इसका यह हिस्सा यह आप देखे थे ना यह मस्तिश्क है मस्तिश्क का यह हिस्सा क्या ब जो अग्र मस्तिश्क है यह हमारी सोचने समझने की शक्ति को नियंत्रित करता है बहुत महत्पून भाग है सारी सूचना एकत्रित करता है पर उसका एनालेसिस या विसलेशन करता है और जो मद्ध मस्तिश्क है इसमें भी विसिस्क अंग पाई जाते हैं सुनने के और जनाओं को देखने के लिए और जो पष्च मस्तिष्क है ये अनेक्षिक ख्रयाओं पर नियंत्रन करता है हमारी शरीर में कुछ अनेक्षिक किरियाओं ऑथी है जैसे बोजन का पाचन और कभी-कभी मुझे अचानक लार उत्पन ओना तो ये सारी क्रियाओं मद्ध मस्तिष् की जाती हैं और यह है मेरु रज्जु यह देखिए कार बद मस्तिश्की के अच्छा अब जो मस्तिश्क है बहुत ही कोमलंग है तो मस्तिश्की के जो उतक होते हैं उनको रक्षिक किया जाता है तो हमारा जो मस्तिश्क है उसके चारों और एक कपाल या हड्डियों का एक भा होता है जिसके अंदर मस्तिश के पाया जाता है उसी प्रकार जो मेरू रज्जु है ये भी वहां पर ऐसी पतली-पतली हड्डियों का आप मेरू दंड बोलते हैं उसके अंदर ये इसके अंदर ये मेरू रज्जु सुरक्षित रहता है ये शरीर के बहुत महुत पूर अंग इसलिए उनको विशेर सुरक्षा प्रदान की जाती है अब इसमें महत्वपूर प्रश्नी हो सकते हैं मस्तिश्की के कार लिखिये और मेरुरज्जु के कार और न्यूरॉन या तंत्री का खोशिका को आपको चित्र बनाना है धन्नवाद